Hey guys, this is Nitesh. Welcome to another Try Hack Me classes. Try Hack Me series का ये थर्ड video है एंड एज I said मैं इस पूरी सीरीज़ को बिल्कुल ही बिगनर लेवल से कवर अप करूँगा ताकि जो भी स्टूडेंट्स हैं वो प्रेजेंट या फ्यूचर में इस सीरीज़ के वीडियोस को जब देखेंगे तो उनको try hack me के लैब सॉल्व करना आ जाएगा, उनको try hack me के सी टी एफ सॉल्व करने आ जाएंगे, रूम सॉल्व करने आ जाएंगे, एकदम बिगनर लेवल से वो कर पाएंगे। सो गाइस, सबसे पहले तो हम यहाँ पे try hack me के डैशबोर्ड पे आ, आ चुके हैं। यहाँ पे लर्न वाले टैब पे जाएंगे तो यहाँ पे हमें लर्निंग पाथ्स दिखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे ईजी वाले लर्निंग पाथ से स्टार्ट करेंगे, जिसमें सबसे पहला आपका इंट्रोडक्शन टू Cyber Security आता है। तो हम इसको ओपन कर देते हैं। यहाँ ओपन करने पे याद रखिए गाइज, अभी जो ये पाथ्स आपको मिल रहे हैं, ये इसमें जो मशीन्स मिलेंगे काफ़ी ईजी होंगे, काफ़ी ईजी होंगे। तो आपको बहुत ही लाइक uh, बहुत ही कम चैलेंज लगेगा इनको सॉल्व करने में, बट स्टिल आप ऐसे ही आगे बढ़ेंगे एंड धीरे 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 जब आप हार्ड मशीन्स की तरफ बढ़ेंगे तो आपको मज़ा आना शुरू हो जाएगा। Even in fact intermediate machine से आपको मज़ा आना शुरू हो जाएगा। बट आपको ये सारी चीज़ें भी करनी है, आपको ऐसा नहीं कि स्किप कर देना है कि चलो यार ये तो ईजी है इसको स्किप कर देते हैं। नहीं, आपको हर एक मशीन के साथ, हर एक पाथ के साथ आपको काफ़ी कुछ जानने को सीखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आ रहा है हमारा हैकिंग your first machine. तो बेसिकली हम हैक करने का मतलब यहाँ पे हैक करके सीख रहे हैं कि कैसे किसी भी मशीन को इस तरह से हैक होने से बचाया जा सकता है। So basically this is for all educational purpose. Hacking your first machine पे आते हैं। यहाँ पे आप जब ये सारी चीज़ें आप इसमें पढ़ेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है your first hack, ठीक है। और यहाँ पे स्टार्ट मशीन का ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे दिया हुआ है इन्होंने कि स्टार्ट मशीन पे आपको क्लिक करना है, उसके बाद एक टर्मिनल ओपन करना है, उसके बाद एक वेबसाइट होगा, उसका जो कुछ हिडन उसके जो वेबसाइट के पेजेस होंगे वो आपको फाइंड करने हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट मशीन पे क्लिक कर देते हैं तो हमारा मशीन जो है वो डिप्लॉय हो जाएगा। मशीन स्टार्ट होने के बाद आप इनके दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करके इस रूम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो मशीन स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इस मशीन का टाइटल है hack fake bank and IP address यहाँ पे थोड़ी देर में शो हो जाएगा, ऑलमोस्ट एक मिनट में। और ये जो मशीन है एक घंटे उनसठ मिनट पे एक्सपायर, यानी कि दो घंटे का टाइम होता है एक मशीन के एक्सपायरी में। उसके बाद आप चाहो तो फिर एक्सटेंड कर सकते हो एक्सपायरी से पहले। तो यहाँ पे गाइज यहाँ पे आपको दिया हुआ है एक टर्मिनल ओपन करना है, फाइंड हिडन वेबसाइट पेजेस, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ दिया हुआ है, most companies will have an admin portal page giving the staff access to basic admin controls for day to day operations. तो यहाँ पे आपको बेसिकली एक बैंक का पेज है एंड uh, मतलब uh, उसको क्या करना है, उसको उसके जो कुछ हिडन वेब डायरेक्टरीज है उनको आपको फाइंड करना है, जहाँ पे कुछ जूसी इन्फॉर्मेशन या कुछ ऐसा हो सकता है जहाँ से आपको जो है ये मशीन जो है आप इसको कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें इन्होंने आपको बताया हुआ है गो बस्टर टूल का इन्होंने यूज़ किया है, simply go buster hyphen U and उसके बाद जो भी वेब पेज का एड्रेस है वो दे देना है एंड हाइफन डब्ल्यू से वर्ड लिस्ट मेंशन कर देना है आपको एंड फिर आपको जो डायरेक्टरी के लिए डी I R यहाँ पे इन्होंने यूज़ कर लिया। तो यहाँ पे मशीन जो है लॉन्च हो चुकी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे गाइज कुछ इस तरह का ये जो आपका पेज है ये रहा, ये आपका पेज है basically fake bank dot com, ये हमारी जो वेबसाइट है ये है। तो इस वेबसाइट को हम सिंपली क्या करते हैं, आ, इसको हम कॉपी कर लेते हैं।
तो हमने इसको कॉपी कर लिया, बहुत बढ़िया। अब जो है हमारे पास ये बोल रहे हैं कि ये एक टर्मिनल ओपन करना है हमें, तो ये रहा हमारा टर्मिनल। यहाँ पे हमारा एक टर्मिनल ओपन हो चुका है, आ, ये रहा। यहाँ पे आपको अब ये कमांड रन करना है जिससे कि आप हिडन डायरेक्टरी को फाइंड कर पाएंगे हमारे इस वेबसाइट पे। तो हम गो बस्टर का यूज़ करने वाले हैं, तो हमने गो बस्टर कमांड लगाया, हाइफन यू दिया एंड डोमेन के लिए। उसके बाद हमने जो वेबसाइट कॉपी की थी बेसिकली हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। वेबसाइट को पेस्ट कर दिया है यहाँ पे फेक बैंक डॉट कॉम। उसके बाद हाइफन डब्ल्यू से वर्ड लिस्ट मेंशन करना है आपको। वर्ड लिस्ट जो है डेस्कटॉप पे ही पड़ा हुआ है, तो word list dot T X T आप कर देंगे एंड उसके बाद यहाँ पे आपको डी I R दे देना डायरेक्टरी सर्च के लिए और एंटर प्रेस कर देना। एंटर प्रेस करने के बाद ये डायरेक्टरीज को सर्च करना शुरू करेगा, जो भी हिडन डायरेक्टरीज है उनको फाइंड करने की कोशिश करेगा। कोई भी हिडन डायरेक्टरी है जो कि आपके सामने आएगा तो यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे एक स्लैश इमेज डायरेक्टरी हमें मिली है, बट इसका जो H T T P status code है 301 है, यानी ये रीडायरेक्ट मोड में है, तो हमें इससे कोई अभी फ़िलहाल मतलब है नहीं। यहाँ पे दूसरा जो पेज ओपन हो रहा है वो है स्लैश बैंक स्लैश ट्रांसफ़र। तो ये हमारे काम की है क्योंकि H T T P status code 200 है, इसका मतलब है कि ये एक्सेसिबल पेज है एंड वर्किंग पेज है। तो इसको हमने क्या करना है, इसको हमें इस पाथ को कॉपी कर देना है। जैसा कि इन्होंने बोला कि यहाँ पे आपको एक पेज मिलेगा, कौन सा, बैंक ट्रांसफ़र का पेज फाउंड बाय गोबस्टर, ठीक है। उसके बाद आप क्या करना है, हैक द बैंक. नाउ अब यहाँ पे मिल रहा है, इन्होंने बोला you should have found a secret bank transfer page that allows you to transfer money between accounts at the bank. Type the hidden page into the fake bank website on the machine, ठीक है। तो हमें अब ये जो बैंक पेज है इसको ओपन करना है, तो सिंपली हम यहाँ पे fake bank dot com slash दे देंगे यहाँ पे एंड यहाँ पे हमने जो बेसिकली कॉपी किया था वो यहाँ पे देंगे, ठीक है, ओके। एंड उसका एंटर करेंगे, फिर देखते हैं क्या आता है। यहाँ पे अब देखिए, यहाँ पे गाइज एडमिन पोर्टल ओपन हो चुका है। सिंपली यहाँ पे अब यहाँ पे सिंपली आपके पास ऑप्शन आ रहे हैं send from, send to and amount to send in USD. Simple. अब यही हमारा टास्क है। आप टास्क को यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे देखो transfer two thousand dollar from bank account two two seven six, ठीक है। So send from bank account, तो बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे देना है two seven six and send to triple eight one है, ट्रिपल एट वन एंड उसके बाद अमाउंट कितने सेंड करने, टू थाउजेंड डॉलर, तो टू थाउजेंड यहाँ पे आपको टाइप कर देना है क्योंकि ऑलरेडी यूएसडी में है, दैट्स इट. तो यहाँ पे अब जो क्वेश्चन है, when you have transferred money to your account, go back to your bank account page, what is the answer shown in the bank balance page, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, सेंड कर दिया, ठीक है, बिल्कुल ये सेंड हो चुका है यहाँ पे। तो हमें यहाँ पे अब बैंक अकाउंट पेज पे वापस जाना है, तो यहाँ पे मैं बैक कर देता हूँ यहाँ पे एंड यहाँ पे बैंक अकाउंट पेज हमारा यहाँ पे बेसिकली ये आ चुका है बैंक अकाउंट पेज। तो हम इसको हम रीलोड कर देते हैं एक बार, वेट, we are reloading. जैसे ही हमने इसको रीलोड किया यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास आ चुका है congratulations you hack the bank, the answer to try hack me question is bank hacked. Simply अब जो है इसको हमने यहाँ से कॉपी कर लेना है।
यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है। एंड यहाँ पे इस वाले टैब पे जब आप ओपन करेंगे गाइस तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें दिख रही है। यहाँ पे एक आपको क्लिपबोर्ड दिखेगा, क्लिपबोर्ड पे आप आएंगे तो यहाँ पे आप सिंपली यहाँ से आप इसको अगर कॉपी करते हैं तो यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर पाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है and in your answer is correct. Correct, यहाँ पे हमारा आंसर करेक्ट हो चुका है। उसके बाद दूसरा है, if you are a penetration tester और security consultant, this is an exercise you would perform for companies to test for the vulnerabilities in their web applications, find hidden pages to investigate for vulnerabilities. ठीक है, यहाँ पे कोई आंसर नहीं चाहिए, कंप्लीटेड कर देते हैं। Terminate the machine by clicking the red terminate button at the top of the page. तो रेड टर्मिनेट बटन यहाँ पे आपको सबसे ऊपर में यहाँ पे दिख जाता है, यहाँ से टर्मिनेट कर देना है। बस सिंपली आपको टर्मिनेट कर देना है, टर्मिनेट हो चुका है। एंड यहाँ पे हमारा तो बेसिकली आपने इसको सॉल्व कर लिया है सिंपली इस मशीन को, पहला जो मशीन है। नेक्स्ट जो आपका है what is offensive security, इसके कुछ बस थियरीज पार्ट है, आपको बस पढ़ लेना है कि क्या है what is offensive security, उसका कंप्लीटेड। एंड उसके बाद यहाँ पे है करियर्स इन Cyber Security, इसके बारे में भी एक अच्छा खासा राइटअप है, आप इसको पढ़ लीजिए, आपको काफ़ी कुछ नॉलेज यहाँ पे मिल जाएगा कई क्या करियर है Cyber Security के अंदर। And completed, that's all guys. तो यहाँ पे आपने कंप्लीट करके कर लिया है, congratulations, you have completed the room. ये रूम कंप्लीटली आपका कंप्लीट हो चुका है, इंट्रोडक्शन ऑफेंसिव सिक्योरिटी। यहाँ पे अगर आप फिर से आप बैक आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा रूम है, जैसे कि मैं कर देता हूँ इंट्रोडक्शन टू Cyber Security के अंदर में intro to security and careers in cyber security. उसके बाद आता है guys introduction to offensive security and then introduction to defensive, तो कि हम अगले हमारे video में कवर अप करेंगे, क्योंकि मैं video को छोटा शॉर्ट रखूँगा ताकि हम थोड़ा अच्छे से डिटेल में कर पाएँ, क्योंकि अभी ये स्टार्टिंग है तो आपको काफ़ी इजी लगेगा, आपको लगेगा अरे यार सर ये तो काफ़ी इजी था, इसमें तो कुछ था ही नहीं। बट आपको जो नॉलेज मिलेगी जब आप उस चीज़ को पढ़ेंगे ना, जो आपका वॉक थ्रू है बेसिकली, जो आपकी जो राइटअप है उसको ज़रूर पढ़िएगा। उस राइटअप को पढ़ के आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिलेगी, अलग अलग टूल्स के बारे में जानने को मिलेगा, अलग अलग अप्रोचेस के बारे में जानने को मिलेगा, कैसे किस तरीके से टूल को किसी यूज़ करना है रियल टारगेट पे, वो भी आपको जानने को मिलेगा। एंड इस तरीके से आप लैब्स भी, रूम्स भी सॉल्व कर लेंगे, आप खेल खेल में आप जो है एक टेस्ट अपनी अपनी प्रैक्टिस भी कर लेंगे एंड आपको काफ़ी मज़ा भी आने वाला है। सो गाइज़ ये video अगर अच्छी लगी तो video को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो इस मेन में है। एंड अगर आपको बेसिकली इस चैनल पे कंटेंट अच्छे लगते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए video को। <laughs> Thanks guys, इस video के लिए इतना ही एंड मिलते हैं नेक्स्ट video में।